हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम Rizwan Khan है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम our language school है। दोस्तों इस वीडियो में मैं स्पेनिश भाषा में जो इम्पोर्टेंट देश हैं उनके नाम मैं बताऊंगा और उनका प्रोनाउंसिएशन बताऊंगा, क्योंकि स्पेनिश भाषा में देशों के नाम अलग तरीके से बुलाए जाते हैं। और हाँ, मैंने एक प्रैंक वीडियो बनाया था, ये उसका <laughs> लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वो देखिएगा। मैं अपने यूनिवर्सिटी में गया, मैंने लोगों से कंट्रीज़ के नाम पूछे, तो हमारे यहाँ पे ज्योग्राफी बड़ा कमज़ोर होता है, तो वो वीडियो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई, करीब 2 लाख लोगों ने उसको देख लिया। और उसमें नीचे बहुत लोग कमेंट करके कह रहे हैं कि इंडिया में लगता है ज्योग्राफी पढ़ाई नहीं जाती। तो मुझे लगा कि मुझे अपने दोस्तों को, मैं अपने फॉलोअर्स को जो विदेशी भाषा सीख रहे हैं तो एटलीस्ट उनको कंट्रीज़ के बारे में मालूम होना चाहिए। मैं आपको यहाँ पे मैप दिखाऊंगा, मैं आपको उस कंट्री का फ्लैग भी दिखाऊंगा और उस कंट्री को प्रोनाउंस किया कैसे जाता है ये मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये लाइक का बटन ये बिल्कुल अभी अभी दबा दीजिए, क्योंकि आप अगर लाइक करेंगे तो मेरा हौसला अफजाई होगा और मैं और अच्छी अच्छी वीडियो इस तरह से आपके लिए बनाता रहूँगा। और हाँ, आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट información हो या आप मुझसे डायरेक्टली कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो मुझसे पूछ सकते हैं। मैंने एक पिछली वीडियो बनाई थी जिसमें कॉन्टिनेंट्स के बारे में मैंने बताया था, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि कॉन्टिनेंट्स भी डिफरेंट टाइप से हैं, कैसे हैं उस वीडियो में जाके ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, सीखना शुरू करते हैं स्पेनिश को हिंदी माध्यम से।
भारत को क्या बोलते हैं? इंडिया, इंडिया, दा वाला दी, इंडिया।
तो सबसे पहले countries को क्या बोलते हैं, है ना, तो इसको बोलते हैं los países, países, los países, países, los países। यहाँ पे लोस जो है वो आर्टिकल है और लिटरल मीनिंग कंट्री का पाइस होता है, पाइस। ये जो ए के ऊपर मात्रा लगी है हल्की सी टेढ़ी, ये इसको बोलते हैं टिल्डे। जब भी ये आता है तो हमको उस लेटर पे स्ट्रेस दे के बोलना पड़ता है। तो अगर हम बिना स्ट्रेस दिए बोलेंगे तो हो जाएगा पाइस, और जब आप स्ट्रेस दे के बोलेंगे तो पाइस, पाइस, है ना। तो चलिए, पहला है बेल्जियम, इसको कैसे बोलेंगे? बेलहिका, बेलहिका, बेल, बेल ही का, बेलहिका। जी का साउंड कैसा होता है, वो हा और खा के बीच का साउंड होता है। मैंने एक सीरीज़ बना रखी है जिसमें मैं आपको सही प्रोनाउंसिएशन बताता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट लेटर्स का जो स्पेनिश भाषा में अलग हैं, तो वो वीडियो भी आप जाके देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। फिर अगला है ब्राज़ील, इसको कैसे बोलेंगे? Brazil, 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 Brazil. अगला है डेनमार्क, इसको कैसे बोलेंगे?
दीनामार्का, दीनामार्का। मेरे साथ दोहराएंगे अगर नहीं तो काम नहीं चलेगा, आपको जोर जोर की आवाज़ में बोलना है, दीनामार्का, दीनामार्का। फिर अगला है इजिप्ट, मम्मी <laughs> एहिप्तो, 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 एहिप्तो। फिर अगला है इंग्लैंड, इसको कैसे बोलेंगे? मतलब जब मैं स्पेनिश सीख रहा था तो मुझे लगा अच्छा इसको ये बोलते हैं, तो क्या बोलते हैं इसको? इग्लातेर्रा, इग्लातेर्रा, रा, डबल आर को एर्रे होता है, इसको रा। अल्फ़ाबेट की मैंने वीडियो बना रखी है, वो भी आप जाके देख सकते हैं, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो कैसे होगा? इग्लातेर्रा। अगला है फ्रांस, इसको कैसे बोलेंगे? फ्रांसिया, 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 फ्रांसिया। फिर जर्मनी, ये तो टोटली डिफरेंट है, अगले में थोड़ा थोड़ा इधर उधर चेंज है प्रोनाउंसिएशन में बस, लेकिन ये तो कंट्री पूरी चेंज, इसका नाम ही अलग है। इसको बोलते हैं अलेमानिया, अलेमानिया, अलेमानिया। और जर्मन लैंग्वेज को बोलते हैं अलेमान, आलेमान, अलेमान। ए को स्पेनिश भाषा में आ कहा जाता है, है ना, तो अलेमानिया। फिर अगला है ग्रीस, इसको कैसे बोलेंगे? Grecia, gracia, gracia, gracia. फिर आयरलैंड है ना, जिसको हम लोग आयरलैंड बोलते हैं, इसको कैसे बोलेंगे? लांदा, इरलांदा, इरलांदा, इरलांदा। फिर अगला है इटली, इसको कैसे बोलेंगे? इतालिया, इतालिया। अगर आप स्पेनिश सीख लेते हैं तो आपको इटालियन, अगर आप स्पेनिश जानते हैं तो आपको यकीन मानिए इटालियन सीखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इतालिया, इतालिया। फिर उसके बाद हापोन, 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 हापोन। जे जब किसी भी शब्द के शुरू में आता है तो उसका साउंड हा होता है और जब बीच में आता है उसका साउंड खा होता है, तो हापोन, हापोन। फिर मोरक्को, इसको कैसे बोलेंगे? मारुएकोस, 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 ठीक है। फिर उसके बाद अगला है नॉर्वे, नॉर्वे को कैसे बोलेंगे? नोरुएगा, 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 नोरुएगा। फिर अगला है फिलीपींस, इसको कैसे बोलेंगे? लास फिलिपीनास, लास फिलिपीनास, लास फिलिपीनास, लास फिलिपीनास। फिर अगला है पोलैंड, पोलैंड को कैसे बोलेंगे? पोलोनिया, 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 पोलोनिया। फिर रशिया, रशिया को कैसे बोलेंगे? रूसिया, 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 है ना। फिर अगला है स्कॉटलैंड, इसको कैसे बोलेंगे?
एस्कोसिया, एस्कोसिया। देखिए मैंने इसमें ट्रिक नहीं बनाई यार, क्योंकि लगभग लगभग सब सेम ही है, थोड़ा बहुत चेंज है। ये आप थोड़ा सा अगर याद करेंगे, मेहनत करेंगे तो आपको आराम से आ जाएगा, है ना। तो कैसे हम बोलेंगे? एस्कोसिया, एस्कोसिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट कंट्री स्पेन, स्पेन को कैसे बोलते हैं? एस्पानिया, एस्पानिया। और स्पेनिश को कैसे बोलते हैं स्पेनिश भाषा में, ये भी जान लीजिए, एस्पानियोल, एस्पानियोल, ठीक है, एस्पानिया, एस्पानिया। एन के ऊपर ये जो मात्रा लगी इसको एन पढ़ते हैं, तो ये जो पूरा लेटर है इसको एन पढ़ते हैं और इसको बोलेंगे एस्पानिया। फिर स्वीडन, इसको कैसे बोलेंगे? सुएसिया, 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 सुएसिया। एक स्पेनिश वर्ड में, एक स्पेनिश भाषा में वर्ड होता है जिसको बोलते हैं सूसियो <laughs> तो ये कहीं ना कहीं उससे रिलेट करता है, लेकिन मैं कंट्री को नहीं बोल रहा हूँ, मैं जस्ट उसका साउंड थोड़ा सिमिलर साउंड करता है। सूसियो मतलब होता है डर्टी, ठीक है। तो अगला है स्विसा, स्विट्ज़रलैंड। स्विट्ज़रलैंड को बोलते हैं स्विसा, स्विसा। जेड का जो साउंड होता है स्पेनिश भाषा में वो होता है सा, तो स्विसा, स्विसा, स्विसा। फिर अगला है यूनाइटेड किंगडम, इसको कैसे बोलेंगे? Reino, Reino Unidos, Reino Unidos, Reino Unidos, Reino Unidos. फिर दुनिया की सबसे फेमस कंट्रियों में से एक यूनाइटेड स्टेट्स, इसको कैसे बोलेंगे? Estados Unidos, Estados Unidos, Estados Unidos, Estados Unidos. तो दोस्तों ये थे कुछ फेमस कंट्रीज़ के नाम, इनको आप याद कर लेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, क्योंकि आप एक विदेशी भाषा सीख रहे हैं तो आपको विदेशियों के नाम तो पता होने चाहिए <laughs> है ना। तो आप प्लीज़ इसको प्रैक्टिस करिए और आप, मैं चाहूँगा कि आप 5 कंट्रीज़ जैसे उनके नाम नीचे मुझे लिख के बताइए। सबसे पहला है यूनाइटेड स्टेट्स, फिर आपको यूनाइटेड किंगडम, फिर आपको स्विट्ज़रलैंड, फिर आपको मुझे बताना है कि हम कैसे कहेंगे स्पेन, वेरी गुड, फिर इसके बाद इटली और जर्मन, ठीक है। जर्मनी, इन कंट्रीज़ के नाम आपको बताने हैं कमेंट बॉक्स में। मैं आपके कमेंट को बहुत बेसब्री से इंतज़ार करता हूँ। आजकल कमेंट की संख्या कम हो गई और लाइक की भी संख्या कम हो गई है, तो लाइक और कमेंट दोनों के रेट मुझे प्लीज़ हाई टू हाई चाहिए। और हाँ दोस्तों, इस वक्त क्वारंटाइन का समय चल रहा है, आप सभी के लिए मुश्किल दौर है, मेरे लिए भी मुश्किल दौर है। अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहें तो आप कुछ मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे पेटीएम, भीम या फिर गूगल पे या जिस पे भी आप सपोर्ट करना चाहें मुझे कर सकते हैं, ताकि मैं आपके लिए इसी तरह से वीडियो बनाता रहूं और आप फ्री में स्पेनिश इसी तरह से मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से सीखते रहें। तो अगली वीडियो जो होगी जिसका आपको बेसब्री से और इंतज़ार करना है, जिसमें मैं इम्पोर्टेंट शहरों के नाम बताऊंगा, जैसे लंदन को क्या बोलते हैं और लिस्बन को क्या बोलते हैं, मॉस्को को क्या बोलते हैं, न्यूयॉर्क को क्या बोलते हैं, रोम को क्या बोलते हैं, इन सब कंट्रीज़ के नाम बताने वाला। तो प्लीज़ वो वीडियो भी आप देखना मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए adios, bye bye.
Please all my dear friends, do not forget to like my video, because your like is a big, big motivation for me, and I want to help so many people of the world for learning Hindi. So do not forget to share my video with your friends on WhatsApp and Facebook.
Please don't forget to press red button to subscribe my YouTube channel and also press the bell icon for getting notifications of my new uploaded videos.